आजकल सोशल मीडिया पर चारों तरफ एक ही चर्चा हो रही है, वो है कश्मीरी पंडितों के जीवन पर आधारित बनी फिल्म द कश्मीर फाइल की। केवल इतना ही नहीं, सोशल मीडिया के साथ साथ गली मोहल्लों से लेकर हर गांव और शहरों में भी इस फिल्म की खूब चर्चाएं हो रही हैं। इस फिल्म की इतनी ज़्यादा चर्चाएं क्यों हो रही हैं? क्या इस प्रकार की फिल्म भारत में पहली बार बनाई गई है? आइए विस्तार से बात करते हैं। नमस्कार साथियों, मैं BRAJMOHAN MOURYA और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. साथियों, आपको बता दें इस फिल्म की इतनी ज़्यादा चर्चा क्यों हो रही है। दरअसल इस फिल्म की स्टोरी पर नज़र डाला जाए तो फिल्म द कश्मीर फाइल नब्बे के दशक में कश्मीरी पंडितों के पलायन की ऐतिहासिक घटना पर आधारित बताई जा रही है। कहा जाता है कि कश्मीर से पंडितों को हटाने के लिए उनका वहां नरसंहार किया गया था। कश्मीरी पंडित संघर्ष समिति के अनुसार साल उन्नीस सौ नब्बे में घाटी के भीतर पचहत्तर हज़ार तीन सौ तैंतालीस कश्मीरी पंडित परिवार थे, लेकिन साल उन्नीस सौ नब्बे और उन्नीस सौ बानवे के बाद आतंकवादियों के डर से सत्तर हज़ार से ज़्यादा परिवारों ने घाटी को छोड़ दिया। साल उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार ग्यारह के बीच आतंकियों ने तीन सौ निन्यानवे कश्मीरी पंडितों की हत्या कर दी और पिछले तीन सालों के दौरान घाटी में बमुश्किल आठ सौ हिंदू परिवार ही बचे हैं। साल उन्नीस सौ इकतालीस में कश्मीरी हिंदुओं की आबादी में हिस्सा पंद्रह फीसदी था, लेकिन साल उन्नीस सौ इक्यानवे तक उनकी हिस्सेदारी सिर्फ जीरो दशमलव वन फीसदी ही रह गई। अपनी मातृभूमि और कर्मभूमि से विस्थापित होने के कश्मीरी पंडितों के इस दर्द को व्यापक रिसर्च के बाद बड़े पर्दे पर पेश किया गया है। इस फिल्म का निर्देशन नेशनल अवार्ड विजेता निर्देशक विवेक अग्निहोत्री ने किया है। इस फिल्म में ANUPAM KHER, MITHUN CHAKRAVARTY, दर्शन कुमार और अतुल श्रीवास्तव जैसे दिग्गज अभिनेताओं ने इस फिल्म में अभिनय किया है। फिल्म को देखने वालों का एक धड़ा इस फिल्म के बारे में कहता है कि इस फिल्म में स्वतंत्र भारत का सबसे क्रूर अध्याय दिखाया गया है। फिल्म में तथ्यों के साथ कश्मीरी पंडितों के जनसंहार को दुनिया के सामने लाया गया है। विवेक अग्निहोत्री के निर्देशन में बनी इस फिल्म को कश्मीरी पंडितों के विस्थापन का सच जानने के लिए जरूर देखना चाहिए, वगैरह वगैरह। वहीं दूसरा धड़ा भी इस फिल्म दर्शकों व इसको बनाने वालों के बारे में कहता है कि कश्मीर फाइल से पहले सूद्र the rising जैसी फिल्में भी बन चुकी हैं। कश्मीर फाइल देखकर जिनके आंसू नहीं रुक रहे हैं, सूद्र the rising देखकर उनका कलेजा फट जाना चाहिए। कश्मीर the files पर भक्त और सरकार खुश, उनका प्रेम उमड़ रहा है। सरकार टैक्स फ्री कर रही है, जबकि जय भीम जैसी दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों पर बनी फिल्म बैन कर दी जाती है। क्या यह जातवाद नहीं है? पहली फिल्म जिसमें सिर्फ कश्मीर के पंडितों के हालात के बारे में बताया गया है। नंबर दो, जबकि दूसरी फिल्म में पूरे देश में दलितों की हालत के बारे में बताया गया है। कितने सवर्णों ने सूद्र the rising film देखी जो हमको द कश्मीर फाइल देखने की बोल रहे हों?
कश्मीरी पंडितों की आबादी दो चार लाख होगी, देश में दलितों की आबादी पच्चीस करोड़ है। अपने ऊपर अत्याचार हुआ तो तुरंत मूवी बना दी और हम पर तीन हजार सालों से जो अत्याचार हुआ है उस पर बनाने की हिम्मत नहीं हुई। फिल्म दिखाकर नफरत भरी जाएगी। सिर्फ दो हज़ार चौबीस जिताने के लिए पिछड़ों का आरक्षण खत्म किया जाएगा, नौकरियों से वंचित किया जाएगा, युवाओं का भविष्य अंधकार में किए। लेकिन सरकार तो साहब ही लाएंगे, कब तक लाएंगे? अगली पीढ़ी भी इसी कमी की भरपाई नहीं कर पाएगी। जय भीम, जय समाजवाद, जय सुहेलदेव। ये विवेक अग्निहोत्री जिसने द कश्मीर फाइल फिल्म बनाई है, लेकिन इन्होंने इस फिल्म को पूरा क्यों नहीं बनाया? जैसे कि नंबर एक, उस समय देश में सरकार किसकी थी? नंबर दो, उस सरकार को किस राजनीतिक पार्टी का समर्थन था? उस समय देश के प्रधानमंत्री कौन थे? राष्ट्रपति कौन थे? कश्मीर के राज्यपाल कौन थे? इन सारी सच्चाई को क्यों छुपाया गया? उन्होंने फिल्म में दिखाया गया कि जब यह दंगे हो रहे थे तब जम्मू कश्मीर से दिल्ली को फोन किया जा रहा था, लेकिन किसी ने फोन नहीं उठाया। वह फोन ना उठाने वाली सरकार कौन थी, यह क्यों नहीं बताया? तो क्या यह किसी राजनीतिक पार्टी के समर्थन में फिल्म बनाई गई है या किसी राजनीतिक पार्टी को बदनाम करने के लिए बनाई गई है? इसका जवाब विवेक अग्निहोत्री को जरूर देना चाहिए। भक्तों, इन सवालों के जवाब भी तो पता कर लो, जवाब मिलते ही होश ठिकाने आ जाएंगे तुम्हारे। इसके अलावा एक यूजर ने फेसबुक पर पुष्पेंद्र कुलश्रेष्ठ द्वारा किए गए ट्वीट जिसमें लिखा है कि एक बार द कश्मीर फाइल देखिए, फिर आपके व्यापार, शिक्षा, नौकरी, विकास, बेरोजगारी, महंगाई, जातिवाद और अपंग धर्मनिरपेक्षता के सारे भूत मात्र दो घंटे पचास मिनट में उतर जाएंगे, को शेयर करके काउंटर करते हुए लिखा है कि एक बार अपने पूर्वजों द्वारा अछूतों पर किए गए अत्याचार और जुर्म याद कर लो, तुम लोग मानव कहलाने लायक नहीं रहोगे। दो हज़ार चौबीस के लिए लोगों के दिमाग में सांप्रदायिकता का जहर भरना अच्छा नहीं है, नहीं तो लगे हाथ प्रजानियां भी रिलीज करा दीजिए। साथियों, इस फिल्म पर मैं अगर अपनी व्यक्तिगत राय दूं तो निश्चित तौर पर किसी के साथ जात, धर्म, क्षेत्र, रंग भेद, लिंग, भाषा के नाम पर अत्याचार नहीं होना चाहिए। हजारों सालों से इस देश की बहुत बड़ी आबादी के साथ शोषण होता आया है। पहले तो इन मुद्दों पर फिल्म बनती ही नहीं थी। कई दशकों बाद जब सूद्र the rising, जय भीम और आर्टिकल पंद्रह जैसी कई हकीकत बयां करने वाली मूवी सामने आई, लेकिन इन फिल्मों के रिलीज होने पर किसी सत्ता पक्ष के नेताओं ने अपनी प्रतिक्रिया नहीं दी, बल्कि तमाम सामाजिक संगठनों ने इस पर रोक लगाने की पूरी पूरी कोशिश की। जिस प्रकार कश्मीर फाइल पर प्रधानमंत्री मोदी ने दर्शकों से फिल्म देखने की अपील की है, वह कई प्रदेशों में इसे टैक्स फ्री किया है। सरकार में बैठे नेताओं द्वारा इस प्रकार की दोहरी नीति कहीं ना कहीं किसी प्रोपेगेंडा को रचने के लिए इंगित करता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपकी इस फिल्म पर क्या राय है, आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी, कमेंट करके अपने सुझाव जरूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाएं। धन्यवाद।